बाप-बेटे की कोई जोड़ियां जिन्होंने खेला है इंटरनेशनल क्रिकेट, कुछ जोड़ियां तो भारत के भी है। क्रिकेट में कोई फेमस बेटे और पिता की जोड़ियां ने अपने देश के लिए क्रिकेट खेला है और नाम भी रोशन किया है। तो आज हम ऐसे ही कोई बाप-बेटे की जोड़ियों के बारे में बात करने वाले हैं जिन्होंने अपने देश के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट खेला है। क्रिकेट एक ऐसा खेल है जिसको पीढ़ी से लेकर पीढ़ी पर खेलती आ रही है। एक ही परिवार में दादा से लेकर पोता तक हर कोई क्रिकेट खेलता है। क्रिकेट में कोई ऐसा बाप और बेटे की जोड़ियों रहे हैं जिन्होंने अपने देश का प्रतिनिधित्व किया है। इस लिस्ट में कोई भारतीय भी शामिल है। तो आइए ऐसे में नजर डालते हैं कुछ बाप-बेटे की जोड़ी पर जिन्होंने क्रिकेट में अपने देश को रिप्रेजेंट किया है। न्यूजीलैंड के प्रमुख बल्लेबाज और कप्तान केन विलियमसन चोटिल होने के कारण एक दिवसीय विश्व कप 2023 से बाहर हो गए थे। उनकी जगह टॉम लेथम को न्यूजीलैंड का कप्तान बनाया गया था। दिलचस्प बात यह है कि टॉम लेथम के पिता रॉड लेथम भी पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी थे और न्यूजीलैंड के लिए ही खेलते थे। क्रिकेट में ये एकमात्र पिता पुत्र की जोड़ी नहीं है, पहले भी बाप और बेटे अलग अलग समय में अपने देश का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। भारत में भी पिता पुत्र क्रिकेटरों की कोई जोड़ियां रही है। तो सबसे पहले क्रिस ब्रॉड और स्टुअर्ट ब्रॉड के बारे में बात करते हैं। इंग्लैंड क्रिकेट टीम के जाने माने खिलाड़ी क्रिस ब्रॉड ने अपने देश के लिए 25 टेस्ट और चौंतीस वनडे खेले हैं, लेकिन उनके बेटे स्टुअर्ट ब्रॉड ने उनसे ज़्यादा सुर्खियां बटोरी है। स्टुअर्ट ब्रॉड अब भी, भी क्रिकेट खेलते हैं। उन्होंने इंग्लैंड के लिए अब तक एक सौ तिरसठ टेस्ट और 121 वनडे और छप्पन टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं। दूसरे जोड़ी शिवनारायण चंद्रपाल और तेज नारायण चंद्रपाल। वेस्टइंडीज के पूर्व दिग्गज बल्लेबाज शिवनारायण चंद्रपाल ने वेस्टइंडीज के लिए एक टेस्ट और दो सौ अड़सठ वनडे और 22 टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं। वहीं अब उनके बेटे तेज नारायण चंद्रपाल ने भी वेस्टइंडीज के लिए डेब्यू कर लिया है। तेज नारायण ने पिछले साल टेस्ट में डेब्यू किया था। उन्होंने अब तक वेस्टइंडीज के लिए छह टेस्ट खेले हैं। वो अब आगामी टेस्ट सीरीज में भारत के खिलाफ भी खेलते हुए नजर आएंगे। तीसरा जोड़ी रॉजर बिन्नी और स्टुअर्ट बिन्नी। बीसीसीआई के प्रेसिडेंट रॉजर बिन्नी ने भारत के लिए 27 टेस्ट और बहत्तर वनडे मुकाबले खेले हैं। रॉजर ने भारत के लिए 9 साल क्रिकेट खेला है। वहीं उनके बेटे स्टुअर्ट बिन्नी ने भी टीम इंडिया के लिए छह टेस्ट और 14 वनडे और तीन टी ट्वेंटी मैच खेली है।
चौथा जोड़ी सुनील गावस्कर और रोहन गावस्कर। सुनील गावस्कर ने भारत के लिए 125 टेस्ट और 108 वनडे खेले हैं। उनका नाम विश्व के दिग्गज क्रिकेटर्स में आता है। इसके अलावा उनके बेटे रोहन गावस्कर भी टीम इंडिया के लिए खेल चुके हैं। रोहन ने भारतीय क्रिकेट टीम के लिए पांचवा जोड़ी टिम डे लेडे और बास डी लेडे। नेदरलैंड्स के पूर्व खिलाड़ी टिम डे लेडे ने उन्नीस सौ छियानबे से लेकर 2007 तक उनतीस वनडे खेले हैं। इसके बाद उनके बेटे बास डी लेडे भी आप नेदरलैंड्स के लिए खेल रहे हैं। उन्होंने हाल ही में नेदरलैंड्स टीम को वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कराने में अहम भूमिका निभाई थी। बास डी लेडे ने पचास के करीब वनडे और चालीस के करीब टी ट्वेंटी मुकाबले खेल चुके हैं। छठा जोड़ी युवराज सिंह और युवराज सिंह। युवराज सिंह एक पूर्व भारतीय क्रिकेटर हैं जिन्होंने भारत के लिए एक टेस्ट और छह ओडीआई मैच खेले हैं। चोट के कारण युवराज सिंह का क्रिकेट करियर जल्दी खत्म हो गया और वो बाद में पंजाबी और हिंदी सिनेमा में काम करने लगे। उनके बेटे युवराज सिंह ने भारतीय क्रिकेट में धूम मचा दी थी। युवराज ने क्रिकेट के सभी प्रारूप में खेला और एक ऑलराउंडर की हैसियत से देश को कोई मैच जिताए। युवराज ने ओडीआई क्रिकेट में सात प्लेयर ऑफ द सीरीज पुरस्कार जीते। युवराज सिंह ने ही बचपन में युवराज को क्रिकेट की ट्रेनिंग दी थी। युवराज ने तो भारत के लिए दो दो आईसीसी ट्रॉफी का चैंपियन रह चुके हैं। उन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2007 का चैंपियन रह चुके हैं और ओडीआई वर्ल्ड कप 2011 का भी चैंपियन रह चुके हैं। पिता ज्यूब मार्श और पुत्र शॉन मार्श और मिच मार्श की जोड़ी। पिता ने सैंतीस साल पहले जीता था वर्ल्ड कप, बेटे ने दूसरी बार वर्ल्ड चैंपियन टीम का हिस्सा बनकर दे दी मात। वर्ल्ड कप जीतना किसी भी खिलाड़ी के जीवन का बड़ा सपना होता है। पूरी टीम की कड़ी मेहनत और प्रदर्शन से ही ऐसा संभव हो पाता है। वर्ल्ड कप 2023 में ऑस्ट्रेलिया टीम ने मेजबान भारत को छह विकेट से हराकर चैंपियन बनने का गौरव हासिल किया है। कंगारू टीम चौथी बार वर्ल्ड कप चैंपियन बनी है। इससे पहले उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ निन्यानबे, दो हज़ार तीन, दो हज़ार सात और 2015 के वर्ल्ड कप में भी टीम चैंपियन बन चुकी है। अब तक वर्ल्ड कप जीतने वाली ऑस्ट्रेलिया टीम में पिता पुत्र की जोड़ी भी शामिल है। मजे की बात यह है कि वर्ल्ड कप चैंपियन टीम का सदस्य बनने ही इस रेस में पुत्र पिता पर भारी पड़ा है। पिता ज्यूब मार्श ने जहां वर्ल्ड कप उन्नीस सौ सतासी में चैंपियन बनी ऑस्ट्रेलियाई टीम के सदस्य थे, वहीं उनके पुत्र मिचेल मार्श वर्ष 2015 और 2023 की वर्ल्ड कप विजेता ऑस्ट्रेलियाई टीम के सदस्य है।
2023 19 नवंबर को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में हुए फाइनल मुकाबले में मिचेल मार्श बल्ले और गेंद से अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए थे, लेकिन उनकी टीम ये मैच से विकेट से जीतकर चैंपियन बनने में सफल रही। मिचेल इससे पहले वर्ल्ड कप 2015 में चैंपियन बनी ऑस्ट्रेलियाई टीम का भी सदस्य रहे थे। मिचेल ही नहीं, उनके भाई शेन मार्श भी वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया का ऑस्ट्रेलिया ओर से खेल चुके हैं। मिचेल और शेन दोनों वर्ल्ड कप 2019 की ऑस्ट्रेलियाई टीम के सदस्य थे, लेकिन इस वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया का सफर सेमीफाइनल में ही खत्म हो गया था। मिचेल के वर्ल्ड कप रिकॉर्ड की बात करें तो 2015 से वर्ष 2023 तक तीन वर्ल्ड कप में उन्होंने 13 मैच में उनतालीस दशमलव तीन तीन के औसत से चार सौ बहत्तर रन बनाए हैं, जिसमें दो शतक भी शामिल है। इस दौरान सात विकेट भी हासिल करने में वो कामयाब रहे हैं। मिचेल के भाई शॉन ने भी वर्ल्ड कप 2019 के दो लीग मैच खेल चुके हैं, उन्होंने ज़्यादा सफलता नहीं मिली। इन दो मैचों में वो तेरह के औसत से छब्बीस रन ही बना सके थे। मिचेल और शॉन के पिता जीव उन्नीस सौ सतासी और उन्नीस सौ बिरानब्बे के वर्ल्ड कप में कंगारू टीम के सदस्य रहे हैं और तेरह मैचों में अड़चालीस दशमलव दो पाँच के औसत से पाँच सौ उनासी रन बनाए, जिसमें दो शतक भी शामिल है। तो इस वीडियो में आपको क्रिकेट के मैदान में अपने देश को रिप्रेजेंट करने वाले बाप बेटे के जरिए के बारे में जानकारी मिली है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, वीडियो को अपने क्रिकेट प्रेमी दोस्तों तक पहुंचने के लिए शेयर भी जरूर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज Mahin Sports को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा ताकि आपको ऐसे वीडियो हमेशा मिलते रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।